BJPMLA NarayanTripathi कर सकते हैं घर वापसी, चुनाव से पहले तीसरी बार बदलेंगी पार्टी, Honeytrap मामले में भी आ चुका है नाम। नमस्कार, मैं हूं अंजना और आप देख रहे हैं the khabardar news. तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर से। सतना जिले की मैहर सीट से BJP विधायक NarayanTripathi की Congress में वापसी हो सकती है। लंबे समय से BJP से खफा चल रहे नारायण की सीट पर भाजपा ने ShrikantChaturvedi को प्रत्याशी घोषित किया है। इसके बाद नारायण ने घर वापसी की तैयारी शुरू की है। सूत्र बताते हैं कि शनिवार को नारायण Congress की सदस्यता ले सकते हैं। NarayanTripathi का Honeytrap मामले में नाम आ चुका है। विधायक NarayanTripathi पृथक विंध्य राज्य के गठन की मांग को लेकर अलग पार्टी बनाकर चुनाव लड़ने का ऐलान किया था। नारायण ने VindhyaVikasParty बनाकर विंध्य इलाके की सीटों पर अलग प्रत्याशी उतारने की घोषणा की थी, लेकिन चुनाव के ठीक पहले नारायण अपनी रणनीति में बदलाव करते हुए Congress में वापसी कर सकते हैं। बगावती तेवरों के बावजूद BJP ने नहीं लिया एक्शन। बीते 2 सालों से NarayanTripathi लगातार BJP और सत्ता पक्ष के नेताओं को निशाना बना रहे हैं। कई बार वे संगठन और सरकार पर खुलकर बयान दे चुके हैं। उनके बगावती तेवरों के बावजूद BJP ने उन पर कोई एक्शन नहीं लिया है। तकनीकी रूप से वे अभी भी BJP के ही विधायक हैं। सरकार ने मैहर को बनाया जिला। NarayanTripathi अपनी VidhanSabha मैहर को जिला बनाने की मांग को लेकर लंबे समय से आंदोलित थे। नारायण ने अपने इलाके में इसे बड़ा मुद्दा बना दिया था। चुनाव आचार संहिता लागू होने के ठीक पहले शिवराज सरकार ने मैहर को जिला बनाने के आदेश जारी कर दिए हैं। फिलहाल नारायण की प्रेशर पॉलिटिक्स अब तक असरकारक रही है। अब वे पांचवी बार VidhanSabha पहुंचने के लिए फिर से Congress का हाथ थाम सकते हैं। नारायण का राजनीतिक सफर। मध्य प्रदेश में समाजवादी युवजन सभा के प्रदेश अध्यक्ष रहे। 2003 में पहली बार समाजवादी पार्टी से विधायक बने। 2006 में समाजवादी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बने। 2009 में Congress की सदस्यता ली। 2013 में दूसरी बार Congress के टिकट पर विधायक बने। 27 अगस्त 2015 को विधायक के पद से इस्तीफा देकर BJP में शामिल हुए। फरवरी 2016 में हुए उपचुनाव में BJP के टिकट पर तीसरी बार विधायक बने। 2018 में BJP के टिकट पर चौथी बार विधायक बने। प्रेशर पॉलिटिक्स में मिली कामयाबी। KamalNath सरकार गिरने के बाद से NarayanTripathi लगातार प्रेशर पॉलिटिक्स कर विंध्य से जुड़े मामलों को उठा रहे हैं। भोपाल के व्यंपम चौराहे पर लगी पूर्व सीएम अर्जुन सिंह की प्रतिमा 3 सालों से कपड़े में लिपटी खड़ी थी। नारायण ने विंध्य के लोगों की मौजूदगी में स्वयं प्रतिमा अनावरण करने का ऐलान कर दिया था, जिसके बाद सीएम शिवराज सिंह चौहान ने पूर्व सीएम की प्रतिमा का अनावरण किया था। हालांकि इस कार्यक्रम में नारायण को नहीं बुलाया गया था। Honeytrap मामले में भी आ चुका है नाम। करीब 4 साल पहले एमपी के चर्चित Honeytrap मामले में भी NarayanTripathi का नाम आ चुका है। Honeytrap मामले में चालान पेश होने के बाद कई चौंकाने वाली जानकारी सामने आई है। पुलिस ने चालान के चारों उर्फ साक्षी भटनागर के बयान भी पेश किए हैं। बयान के मुताबिक श्वेता विजय जैन ने उसे भाजपा विधायक NarayanTripathi के पास एक फ्लैट पर भेजा था। साक्षी को पता नहीं था कि विधायक के साथ उसका वीडियो बनाया जा चुका है। साक्षी की प्रीति सिंह नामक मित्र थी जो श्वेता तिवारी कट।
साक्षी की प्रीति सिंह नामक मित्र थी जो श्वेता विजय की परिचित थी। उसने श्वेता के बारे में प्रीति से ही सुना था। अब तक के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए the khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।